हेलो एवरीवन, कैसे सही बच्चे? आई होप सभी बच्चे एकदम मस्त होंगे, मेहनत में लगे हुए होंगे। तो आज की वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ बच्चे, ये video, this video is relevant for जिन बच्चों का अभी सेकेंड नवंबर को एग्जाम है अकाउंट्स का। तो लास्ट मोमेंट क्या-क्या बातों का ध्यान देना होता है वो मैं आपके साथ फटाफट डिस्कस करता हूँ। सबसे पहली चीज बच्चों, आपका जो पेपर होगा वो काफी लेंदी आएगा, ठीक है। घबराने की कोई जरूरत नहीं है, पेपर जो आपने करा हुआ है वही आएगा, लेकिन लेंदी होगा ये हमें पहले से पता होना चाहिए। सो that अब आपको क्या करना है, जैसे ही आपके हाथ में पेपर आएगा तो आपको ध्यान रखना है बच्चे कि धीरे धीरे सॉल्व नहीं करना, कि बाद में स्पीड बढ़ाएँगे। सर ये कैसे होगा? देखो बच्चे, आपका जो एग्जाम है दैट इज फॉर हंड्रेड मार्क्स और ये तीन घंटे में करना है। तो एक घंटे में कितने मार्क्स का करना है? थर्टी थ्री मार्क्स का। और हाफ एन आवर में कितने करने का? सोलह नंबर का। तो अगर हाफ एन आवर सिक्सटीन मार्क्स है तो जो सर एट मार्क्स के क्वेश्चन होंगे वो हमें कितने टाइम में करना है? पंद्रह मिनट में। तो आपको ये एवरेज लगानी पड़ेगी। सर हम लोग ये स्पीड कैसे कर रहे हैं, कैसे नहीं कर रहे हैं, क्या लास्ट में चेक करेंगे? नहीं बच्चे, आपको हाफ एन आवर बाद चेक करना है कि क्या मैंने सोलह नंबर कर लिया, फिर हाफ एन आवर बाद चेक करना है क्या मैंने सोलह नंबर कर लिया। So you have to ensure that after one hour आपका थर्टी थ्री मार्क्स का हो जाए, क्योंकि आपको पेपर तो पूरा आता होगा, लेकिन ऐसा होने के चांसेस अगर स्पीड नहीं हुई तो हम एटी एटी फाइव का अटेम्प्ट करेंगे तो उसमें हमारा नुकसान है। तो आपको स्पीड के लिए आखिरी डेढ़ घंटे में नहीं भगाना बच्चे, मोमेंट यू स्टार्ट राइटिंग आपको तभी से स्पीड रखनी है। तो ये बात ध्यान रखना प्लीज। एंड बहुत इंपॉर्टेंट बात, आप अपने साथ टू वॉचेस लेके जाइएगा बच्चे। कभी-कभी हो जाता है कि एक वॉच खराब हो जाती है, और दो कैलकुलेटर लेके जाइएगा, ठीक है। तो ये जरूर ध्यान रखना है, वाटर बॉटल आपको लेके जानी ही है, ठीक है। तो दो वॉचेस भी और दो कैलकुलेटर जरूर लेके जाना। नेक्स्ट पॉइंट सर, जब हमें पेपर मिलेगा how to go with it, like पहले कौन सा क्वेश्चन करना है, नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन करना है, क्या एक सेट पैटर्न है? कोई सेट पैटर्न नहीं है भाई, ठीक है, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, लेकिन हाँ स्ट्रैटेजी जरूर है। तो वो उस टाइम आपको देखना होगा कि वो स्ट्रैटेजी को आप कैसे लगाते हो। बट उससे पहले मैं आपको बताता हूँ, आपके पेपर में बेटा टोटल आएँगे सिक्स क्वेश्चन, सिक्स क्वेश्चन, और आपने सॉल्व कितने करने हैं? फाइव क्वेश्चन। छह के छह मत कर देना। हर अटेम्प्ट में होता है कि कोई ना कोई बच्चा कहता है सर मैंने तो सारा अटेम्प्ट कर दिया, ठीक है, तो ऐसा नहीं करना है। छह क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन करने हैं बेटा? पांच, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन कंपलसरी होगा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का होगा, और जो छठा क्वेश्चन होगा कंपलसरी फर्स्ट क्वेश्चन मतलब वो तो करना ही करना है। उसके बाद कितने बच गए? Second, third, fourth, fifth, six, तो पांच क्वेश्चन बच गए, उसमें से कितने करने हैं? चार। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा फर्स्ट क्वेश्चन तो कंपलसरी है, दैट डजंट मीन कि हमें सबसे पहले वही करना है, ठीक है। तो सिक्स्थ क्वेश्चन जो है वो कंपेरेटिवली ईजियर आएगा, पर वो लेंदी होता है। जैसे उसमें आपको bonus issue, preference share, right issue, and pre and post, इसके आने के चांसेस आपके ज्यादा होंगे, पांच पांच नंबर के पॉइंट। ठीक है बच्चे। अच्छा, हर क्वेश्चन कितने मार्क्स का होगा? बीस नंबर का। सब पार्ट्स भी होंगे, तो बीस नंबर का है तो छह क्वेश्चन है तो एक सौ बीस, और हमने कितने करने हैं? पांच, तो हंड्रेड मार्क्स का हम अटेम्प्ट करेंगे। सर जैसे ही पेपर मिलेगा, ये मुझे पेपर मिला, अब मैं क्या करूं सर, एकदम मैं क्या करूं? सबसे पहली चीज भाई बिल्कुल पैनिक नहीं करना, सर वो तो नेचुरल चीज है, but we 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 can try no कि हमको पैनिक नहीं होना है, ठीक है, क्योंकि बिलीव मी आपको पेपर आता होगा, आप उस जैसे ही पेपर मिला तब इमीडिएट नेक्स्ट पांच सात मिनट क्या स्ट्रैटेजी बनाते हो, इससे आपके दस बारह नंबर प्लस माइनस हो सकते हैं। तो आपको समझना है कि जो पहला एक घंटे में आप क्वेश्चन करोगे, ठीक है, वो आपको बेस्ट आते हो। मतलब आपको पहले से चालीस नंबर अपने निकाल लेने हैं कि मुझे पहले ये सॉल्व करना। फर्स्ट क्वेश्चन में कोई पार्ट नहीं आता, मत करो फर्स्ट को। सेकंड आता है आपको, सर सेकंड नहीं, अभी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा। थर्ड आता है, हाँ सर थर्ड आता है, थर्ड कर लो पहले, ठीक है बच्चे। इस तरीके से आपको फोर्टी मार्क्स जो इनिशियली आप एक घंटा या एक घंटा पंद्रह मिनट में करोगे, वो आपकी बेस्ट डिलीवरी होनी चाहिए। अगर आप पहले क्वेश्चन में ही आपने सोचा पेपर आ गया पंद्रह मिनट ठीक है देख लिया ये ये, अब स्टार्ट कौन सा करना है सोचा नहीं, पहले से करते हैं। बच्चे अगर आप स्टार्टिंग के चालीस पैंतालीस नंबर में मिस्टेक कर रहे हो तो एक अच्छा इंप्रेशन नहीं जाता। तो आपको सबसे पहले क्वेश्चन की सिलेक्शन करनी है। I would suggest कि जो बैलेंस शीट मैच करने वाले क्वेश्चन है वो पहले मत करिए, ठीक है। कैश फ्लो स्टेटमेंट है वो पहले मत करिए, ठीक है। तो fine, financial accounts, cash flow statement, single entry, avoid these questions. तो सर फिर पहले क्या करें? प्री एंड पोस्ट आया तो कर लो, बोनस आया कर लो, इन्वेस्टमेंट कर लो, ब्रांच का अगर इजी लग रहा है तो कर लो, नहीं तो ब्रांच को सबसे आखिरी में डाल दो, डिबेंचर्स कर लो, then hire purchase, look for these chapters, hire purchase, departmental, क्योंकि आपको आते ही आते होंगे hire purchase, departmental, insurance और प्रॉफिट स्टॉक, ये वाले क्वेश्चंस को इनिशियली डालो और नीचे कौन से क्वेश्चन को डालो जो बैलेंस शीट मैच करने वाले क्वेश्चन, ठीक है बच्चे। और अगर आपको फर्स्ट क्वेश्चन पूरा आता है, आपको लग रहा है कि बीस में से मुझे पंद्रह सोलह नंबर तो ठीक लग रहे हैं, तो आप वो भी कर सकते हैं। तो प्लीज बच्चे अपने दिमाग में रखिएगा कि आपको चॉइस क्वेश्चन करने की बहुत इंपॉर्टेंट है। और सिंपल सा फंडा है, जो क्वेश्चन आता है वो हमने पहले करना है। सर अगर कोई सब पार्ट नहीं आता कोई बात नहीं, आपको दो सब पार्ट है, एक आता है, आप ए सॉल्व करिए, तो जब बी कब करेंगे, बी के लिए स्पेस छोड़ दीजिए, अगले पे चले जाइए।
ठीक है सर, पहले थर्ड क्वेश्चन कर सकते हैं, देन फर्स्ट, देन फिफ्थ, किसी भी सीक्वेंस में कर सकते हो, बस आप इंटरनल सीक्वेंस को चेंज मत करिए। जैसे कि थर्ड का ए और बी है तो सर मैंने पहले थर्ड का बी कर दिया फिर ए, ऐसा मत करना बच्चे। थर्ड का ए बी अगर आपको लग रहा है आई डू लेटर, तो बी के लिए स्पेस छोड़ दीजिए। ठीक है बच्चे, बट इनिशियली जो आपके क्वेश्चंस आप कर रहे हो चालीस पचास नंबर के, वो आपकी बेस्ट डिलीवरी होनी चाहिए। अगर आपने क्वेश्चन की सिलेक्शन सही नहीं करी, बिलीव मी पैनिक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ठीक है, ऐसा नहीं है कि सर फिर क्या होगा, ठीक है भाई काम डाउन तो करना ही है, दो चार मिनट रिलैक्स करना और उसके बाद फिर स्टार्ट करना। ठीक है बच्चे, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, पेपर लेंदी होने वाला है और जो मुझे पंद्रह मिनट मिलने हैं मेरे को उसमें अपना बेस्ट डिलीवरी जो फोर्टी फाइव मार्क्स है उसको ध्यान रखना है, टू वॉचेस टू कैलकुलेटर्स। ठीक है बच्चे, तो all the very best, I am sure आपको सब आता है, बिलीव मी आपको ए टू जेड हर चीज आती है। ठीक है, एंड एक और चीज बस वीडियो क्लोज करने से पहले बोलूंगा कि आपको पेपर के टाइम पर ध्यान रखना है कि हम सिली मिस्टेक्स ना करें, हालांकि वो हम ना चाहते हुए भी हो जाती है, but we have to give us give ourself a reminder कि मुझे सिली मिस्टेक्स नहीं करनी। थोड़ी बहुत हो जाएंगे, इट्स ओके, इट्स ओके कि आपकी बैलेंस शीट अगर मैच नहीं हो, कोई एक गलती वैसे हो गई तो इट्स ओके। आपको उस तीन घंटे में you have to keep yourself cool. अगर आप पैनिक करोगे उतनी ही परफॉर्मेंस खराब होती जाएगी। ठीक है, बिलीव मी, अगर आपने एट्टी का करा और अगर आपने उसको बहुत ही कूल माइंडेडली करा, देयर इज पॉसिबिलिटी सेवेंटी फाइव आ जाए। और अगर हमें जल्दी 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 सौ नंबर का कर रहे हैं और पैनिक होके कर रहे हैं तो पचास भी नहीं आएंगे। तो ये चीजें सब बातें हमें पता है, मैं बस आपको रिमाइंडर्स दे रहा हूँ ये चीज के कि ये चीजें देखिए, आराम से छह घंटा की नींद लो, ठीक है, हैव अ पॉजिटिव एटीट्यूड, और आप अपने में सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है, कि कोई ऐसा नहीं है कि यही पेपर ही है जिससे तुम्हारा करियर डिसाइड हो रहा है, कुछ नहीं है ऐसा, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, दुनिया में करोड़ों लोग हैं, हर कोई अपनी अपनी लाइफ में मेहनत कर रहा है, आपने बहुत अच्छी मेहनत करी है, आपको सिर्फ इस एटीट्यूड से देना है कि मेरे को जो आता है मेरे को वो डिलीवर करके आना, रिजल्ट अपने आप फॉलो करेगा आपको। ठीक है, क्या होगा पेपर में, क्या रिजल्ट रहेगा, कैसे क्वेश्चन है, कुछ नहीं सोचना। उन तीन घंटे में यू जस्ट हैव जो भी आपकी नॉलेज है पॉजिटिव एटीट्यूड से आपको डिलीवर करना। ठीक है बच्चे, so once again all the very best, do well and I wish आप सभी बच्चों की एग्जेम्पशन आए seventy marks, eighty marks. So all the very best बच्चों, थैंक यू सो मच।